फिल्म इंडस्ट्री के लिए सितारों का वाके में बहुत मुश्किल है इस साल को निकालना भले ही तो महीना ही रह गया लेकिन ये दो महीना भी ऐसा लगता है कि कई तुफान और लेकर आएगा क्योंकि साल 2020 ना सिर्फ कोरोना की महामारी बलकि फिल्मी सितारे और बारत देश के बड़े बड़े चेहरों के लिए बदनिसी भी लेकर आया हम बात कर रहे हैं यहां हमारे इस खास रिपोर्ट में चिरन जिवी सार्जा के बारे में प्रेगनेंसी की हालत में उनकी पत्नी कैसे अपने पता को मुश्किल से निकालती उनके लिए काफे मुश्किल था इसी वीच हम आपको बताना चाहेंगे चिरन जिवी सार्जा के निधन के बाद अब उनकी पत्नी मेगना राज जो है बड़ा कदम उठाती नजर आई उस वक्त तो वो बहुत दुखी थी सब जानते हैं क्योंकि प्रेग्नेंसी के हालत में थी वो और पती का निधन हो गया ऐसे में उनके देवरी हैं जो उनका सहारा है दुरुवा सार्जा जिन्होंने सिल्वर क्रेडल खरीदा है नवराथन जोयलर के लिए से अपने छोटे बेबी के लिए अपने भाई के बच्चे के लिए चांदी का वो जूला मेगनाराज और चिरंजीवी सार्जा के बच्चे के लिए दुरुवा सार्जा चिरंजीवी सार्जा के भाई ने खरीदा क्योंकि मेगना इस वक्त बहुत अकेली है अपने पहले बच्चे को देखने से पहले ही चिरनजीवी सारजा का कार्डिक अरिस्ट की वज़से निधन हो गया था और अब महीनों बाद उनकी प्रेगनेंट वाइफ जो है जे आर्ट सार्जा यानि की जूनियर सार्जा के जन्म से पहले सार्जा परिवार के साथ हॉस्पिटल में पहुची है जहाँ उनकी मा प्रामिला जोशाई भी और पता सुन्दर राज भी थे आक्षा हॉस्पिटल जी हाँ बैंगलूरू के क्या रोड मिस्थद आक्षा हॉस्पिटल में मेगना राज को एड्मिट किया गया है नौवा महीना प्रेगनिंसी का है और डिलीवरी डेट नस्दीक है और प्रीट में चल रहा है मेगना राज का क्योंकि बिमार भी है वो एसलिए चिरन जीवी सार्जा के प्रेगनिंट पतनी को लेकर ये कहा जा रहा है कि वो बहुत जादा रोई जो अपने पती के खोने के वजह से उस सबमे के वजह से असर उनके मानसी हुआ है दस लाग के चांदी का जो छूला द्रुवा सार्जा ने अपने भाई चिरन जीवी सार्जा के लिए खरीदा जूनियर चिरन जीवी सार्जा के लिए उसे मेगना राज बहुत खुश है लेकि मेगना ने कहा इस वक्त बहुत ही इमोशनल है चिरन जीवी सार्जा के साथ ए अपने होने वाले बच्चे को लेकर इंतजार कर रहे थे। चिरंजीवी सार्जा का निधन जब हुआ तो पूरी के पूरे साउथ इंडस्ट्री में एक बड़ा शोप का महौल देखने को मिला था। शद्धांजली अर्पित करते वे फूलों की बारिश और पर की गई थी उनकी अंतिन विदाई के वक्त। अर्चानक जब उन्हें काडिकरिस्ट की वजह से पेन हुआ था तो प्राइबिट हॉस्पिटल मुंबई के प्राइबिट हॉस्पिटल में उन्हें ले जाया गया था। सिर्फ 49 साल के थे चिरंजीवी साजा और अज उनके जाने के बाद उनकी पत्नी के लिए ये समय कितनी तकलीब दे हैं। इससे मेगना से जादा कोई नहीं समझ सकता। सिर्फ 30 साल की है मेगना, पती से 9 साल छोटी। नेकिन प्रेग्नसी की हालत में वो अपने पती का साथ नहीं पा रही है। आज उनकी स्थिती कैसी है आप समझ सकते हैं। शांदार परफॉर्मस उन्होंने इरुविदल लवाला बिटू में दिया जो साल 2018 की जबर्दस सूपर हेट कर नड़े फिल्म है। मेगना राज के पोश्ट की बात की जवाए तो पती के जाने के बाद भी मेगना ने खुद की हिम्मत को बना कर रखा क्योंकि वो अपने होने वाले बच्चे के लिए खुश रहना चाहती थी। मेगना राज का गोद भराई का रस्म भी हुआ। उनके गोद भराई के रस्म के वक्त उनके परिवार के सभी सदस्य थे। सिर्फ पती की कमी थी। मेग नाराज के लिए उनके जेवर जी हमेशा उनके साथ रहे इसके लिए उनोंने कहा शुक्री आदा हमेशा मेरे साथ खड़े रहने के लिए मैं हमेशा आपके साथ रहूँगी आपकी हर मुश्किल समय में बहुत जादा चीरू आपसे प्यार करते थे और आप भी चीरू सुतने ही प्यार करते थे इस बात की खुशी है हमें बताना शाहिं के हमाग कोई वीडियो भी शेर किया मेगना राज ने उस वीडियो में चिरन जीवी सार्जा और मेगना की जिंदगी का खास वल था लेकिन अब तस्वीर में कैद हो गए है चिरन जीवी सार्जा जिनके लिए उनकी पतनी जो है बहुत जादा इमोशनल है और उनकी तस्वीर के साथ कोद भराई में चिरन जीवी सार्जा की पतनी में मेगना राज का स्वागत किया गया जी हाँ उस स्वागत के फल में काफी जादा इमोशनल हुई थी वो और काफी जादा रो रही थी वो ये देख कर लोग काफी इमोशनल हो गए थे उनकी तस्वीर में लग लगाकर उनस तस्वीर को सहलाती हुई अपने बेबी बंप पर हद रखकर एमोशनल होती नजर आई थी चिरन जिवी सार्जा की पतनी मेगना आज वो चिरन जिवी की पतनी होने वाले बच्चे के उचन को लेकर खुश भी है और काफी एमोशनल भी क्योंकि ये समय इतनी तकलीब दे है किस बारे में कभी किसीने सोचा भी नहीं था कि इतना बुरा समय भी आएगा कि मेगना को अपने पती के बिना गुजारना पड़ेगा नेक्ष्टनाइन निजरूम से त्रप्ती की रिपोर्ट के साथ नेक्ष्टनाइन के परिवार से यहीं उमीद करेंगे कि चिरंजे भी सारजा की पत्नी को हिमत मिले उनकी होने वाले बच्चे को संभालने के लिए नेक्ष्टनाइन निजरूम से त्रप्ती की रिपोर्ट